farrukhabad में बंगश इतिहास के लगभग सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा की जा चुकी है, लेकिन डाक या रेवेन्यू सिस्टम के बारे में जानने को कुछ नहीं मिला। इस पोस्ट में हम केवल डाक सिस्टम पर केंद्रित रहेंगे। संचार यानी सूचना के आदान प्रदान की व्यवस्था प्राचीन काल में कैसी रही होगी। रामायण व महाभारत काल में सूचनाएँ संदेश वाहकों द्वारा भेजी जाती थी। पक्षियों द्वारा संदेश भेजे जाने के बारे में भी बताया गया है। वैदिक काल के दौरान चिड़ियों से संदेश भेजे जाते थे। तीन शून्य शून्य बीसी में सम्राट अशोक के जमाने में रिले रेस द्वारा डॉक ले जाते थे। शेर शाह सूरी भारत में एकीकृत और स्थायी dawk सिस्टम लाए। भारत में व्यवस्थित डाक प्रणाली की शुरुआत महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण के साथ शुरू हुई। अलाउद्दीन खिलजी एक दो नौ छह एक तीन एक छह के समय डाक चौकियां स्थापित की गईं। चौकियों के बीच की दूरी 25 मील रखी गई। डाक रिले धावक एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाते थे। वास्तविक रूप में शेरशाह सूरी 1540 से 1545 को सुधार के बाद सुव्यवस्थित डाक प्रणाली शुरू करने का श्रेय दिया जा सकता है। डाक चौकी प्रणाली को अलग अलग विभागों में विभाजित किया गया था, जो स्वतंत्र रूप से संचालित होते थे।
घोड़ा बदला जाता था और पाँच छः पड़ाव के बाद घुड़सवार बदल जाता था।
सुरक्षा, खुफिया, पर्यवेक्षण और सेना की जरूरतों को पूरा करते थे।
इस तरह से एक दिन में 200 से 300 किलोमीटर की चिट्ठी।
हॉर्स करियर सिस्टम शुरू किया गया।
ये तो हो गई डाक व्यवस्था।
डाक पोस्ट सेवा के लिए प्रत्येक दो किलोमीटर दूरी पर डाक चौकियां
अब जानते हैं संचार।
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਖਾਂ ਦਾ ਲਕਬ ਦਿੱਤਾ।
स्थापित की गई थीं। हर चौकी पर दो दो घोड़े तैनात किए जाते थे। कुल 1700 डाक चौकी व 3400 घोड़े तैनात किए गए। छोटे से छोटे रूट निर्धारित किए गए। सड़कों का निर्माण कार्य शुरू हुआ। 3000 मील लंबी ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कराया गया। नदियों पर पुल बनवाए गए। राजधानी आगरा को चारों ओर सड़कों से जोड़ा गया। पहली बार माइलस्टोन लगाए गए। सरायों का निर्माण कराया गया, जहां यात्रियों व व्यापारियों के लिए रुकने की व्यवस्था थी। सड़क किनारे नए नए शहरों का निर्माण हुआ, जिसकी वजह से व्यापार बढ़ा।
And these are
रोड टैक्स समाप्त किया गया, जिससे फ्री ट्रेड संभव हो सका।
those monuments sort of things that were built by during the time of Sher Shah Suri, and they were used for communication
डाक संदेश नॉन स्टेट व्यापारियों के लिए भी चालू किया गया। यही कारण है कि शेर शाह सूरी को वास्तव में भारत के भविष्य का निर्माता कहा जाता है।
uh, between different uh,
अकबर ने अपने समय में इस प्रणाली को संपूर्ण हिंदुस्तान पर एक समान रूप में लागू किया। 1713 में फर्रुखाबाद के निर्माण के बाद भी मोहम्मद खान बंगश ने मुगलों की डाक प्रणाली जारी रखी। वही हॉर्स कुरियर सर्विस जारी रखी गई। अब ये आम लोगों के लिए भी उपलब्ध थी। वैसे अनेकों प्रिंसली स्टेट्स के पास अपनी डाक व्यवस्था थी। उनके पास अपने स्टेट की डाक टिकट, पोस्ट कार्ड, अंतर्देशीय पत्र, वाटरमार्क तथा अपनी करेंसी आदि आवश्यक सभी कुछ था। ईस्ट इंडिया कंपनी के आगमन के बाद घर घर में डाक बांटने की सेवा प्रारंभ की गया। थोड़ा विचार करें, रिले डाक सर्विस व हॉर्स कुरियर सर्विस आज की ट्रेन डाक सर्विस से ज्यादा फास्ट थी। हॉर्स कुरियर बरीद प्रणाली प्रत्येक दो किलोमीटर पर एक डाक पॉइंट, हर पॉइंट पर दो घुड़सवार 40 किलोमीटर घंटा की रेस और दिल्ली की 250 किलोमीटर की दूरी।
समय लगता लगभग छह दशमलव तीन शून्य घंटे। पोस्ट कार्ड, अंतर्देशीय पत्र, रजिस्टर्ड पोस्ट, मनी ऑर्डर आदि अब सुनी सुनाई बात लगती है। पत्र अगर सप्ताह भर में सही सलामत गंतव्य स्थान पर पहुँच जाए तो भाग्यशाली समझा जाता था। लेकिन आज इलेक्ट्रॉनिक क्रांति ने संचार सिस्टम की परिभाषा ही बदल दी है। ऑनलाइन डाक व ऑनलाइन बिजनेस ऑर्डर आसानी से किए जा सकते हैं। दुनिया के किसी भी भाग में हम आसानी से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। कोविड काल ने जन जन को ऑनलाइन हो जाने पर विवश कर दिया है। यहाँ तक कि हमारी पढ़ाई लिखाई भी ऑनलाइन हो गई है। आज गूगल, व्हाट्सएप का जमाना है जहाँ पलक झपकते सूचनाएँ एक स्थान से दूसरे स्थान पर त्वरित गति से भेजी जा सकती है। पोस्ट आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें व घंटी बजाना न भूलें।
Villages, settlements, people down there, people who live there. It's actually.